नमस्कार दोस्तों, अगर आप एक नया प्रोडक्ट या नया ब्रांड लॉन्च करना चाहते हैं लेकिन आपके मन में एक प्रश्न है कि मार्केट में मैं अपनी जगह कैसे बनाऊं और कैसे अपने प्रोडक्ट को कंज्यूमर तक पहुंचाऊं, तो आपको ये जान के आश्चर्य होगा, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप नए हैं या पुराने। अगर आप चाहें तो सही तरीका अपना के मार्केट में अपनी जगह बना सकते हैं। मैं इस बात को एक उदाहरण के रूप में बताता हूँ। बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स पहले से एस्टेब्लिश हैं, लेकिन उसके बावजूद भी एक नया ब्रांड मार्केट में आया, उसने उस पेनिट्रेशन को तोड़कर अपने लिए एक जगह बनाई। जैसे बात करूं तो आईटीसी, डाबर, हमदर्द, यूनिलीवर और नेस्ले जैसी बड़ी कंपनी होने के बाद भी पतंजलि जब मार्केट में आई तो उसने अपनी जगह बनाई। क्यों? क्योंकि उसने अपनी यूएसपी का इस्तेमाल किया और उनकी यूएसपी थी कि स्वदेशी अपनाओ, देश बचाओ। मतलब आप कंज्यूमर की साइकोलॉजी को कैसे हिट कर सकते हैं। अगर आप कंज्यूमर की साइकोलॉजी को हिट कर सकते हैं और अपने ब्रांड के प्रति उनको आकर्षित कर सकते हैं तो आप आसानी से एक बहुत बड़ा मार्केट पेनिट्रेशन तोड़ के भी अपनी जगह बना सकते हैं। ज़रूरत है आपको ये देखने की कि आपके अंदर कौन सी ऐसी यूएसपी है जो बाकी ब्रांड्स के अंदर नहीं है, आपके प्रोडक्ट में क्या ऐसा नया है जो बाकी ब्रांड्स नहीं दे रहे हैं। वो आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी भी हो सकती है, आपकी प्राइस टैग भी हो सकती है, या कंज्यूमर की साइकोलॉजी को हिट करने वाली टैगलाइन भी हो सकती है। जैसे बाबा रामदेव ने कहा, स्वदेशी अपनाओ, देश बचाओ। आपको बताना कि टेलीकॉम इंडस्ट्री में पहले से बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनी थी, एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, बीएसएनएल। उसके बाद भी जियो जैसी नई कंपनी आती है और मार्केट के पेनिट्रेशन को तोड़कर पूरी मार्केट में छा जाती है। उन्होंने देखा कि इंडिया जैसे देश में सबसे ज़्यादा लोगों को डेटा की ज़रूरत है, लोग फ्री में इंटरनेट देखना चाहते हैं, उसका एंजॉय करना चाहते हैं। तो जियो ने इंटरनेट बेस्ड कॉल अपने सिम में इंप्लीमेंट किया और लोगों को फ्री डेटा दिया, जिसकी वजह से उन्होंने मार्केट पेनिट्रेशन को तोड़कर एक बहुत बड़ा मार्केट शेयर कैप्चर कर लिया। और ध्यान रखिए, लाइफ में ना कभी भी टर्निंग पॉइंट आ सकता है। और ध्यान रखिए, अगर आप अपने मार्केट पेनिट्रेशन पर दोबारा कब्जा करना चाहते हैं तो आपको ज़रूरत होगी कुछ नया करने की। एयरटेल ने ऐसा ही किया। एयरटेल ने देखा कि कॉलिंग के रेट की वजह से वो फेल हो गए। उन्होंने धीरे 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 ब्रॉडबैंड सर्विसेज में अपने नेटवर्क को बड़ा करना शुरू किया। और जब लोगों ने देखा कि जियो का नेटवर्क स्ट्रांग नहीं है और एयरटेल आपको इंटरनेट के साथ साथ फ्री कॉलिंग और लैंडलाइन फ़ोन भी दे रहा है, तो वापस एयरटेल ने मार्केट में अपना कब्जा जमा लिया। इसीलिए अगर लाइफ में कभी फेलियर आता है तो ये सीखने वाली बात है कि हम ऐसा क्या करें जिसकी वजह से हम उस टर्निंग पॉइंट को वापस लेकर आएं और अपने आप को फिर दोबारा से खड़ा कर सकें। इससे एक और बात सीखने को मिलती है कि अगर हमारा कॉम्पिटिटर कोई नई स्ट्रेटेजी लेकर आता है तो हम क्या ऐसा करें कि उसकी स्ट्रेटेजी को बीट करके हम उससे कई गुना आगे निकल जाएं। फ्रेंड्स, कई बार बहुत सारी कंपनीज के प्रोडक्ट जब मार्केट में हिट होते हैं तो ऐसे में वो नए प्रोडक्ट्स पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट नहीं करते। उनको लगता है बहुत बड़ा मार्केट शेयर हम पहले ही कैप्चर कर रहे हैं। लेकिन जितनी भी कंपनीज रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके नए प्रोडक्ट का इनोवेशन करती हैं, वो मार्केट में पेनिट्रेशन होने के बाद भी और अपने शेयर का वॉल्यूम बढ़ा लेते हैं।
डीएस ग्रुप के एफएमसीजी में बहुत सारे प्रोडक्ट पहले से ही थे, लेकिन उसके बाद भी उन्होंने रिसर्च किया ऐसा कौन सा टेस्ट है जो लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद है। आप जानते हैं कि हाजमोला जैसा स्वाद जैसी हम सोचते हैं तो मुंह में पानी आ जाता है, और खट्टे आम जैसी चीज़ वाली बात समझते हैं तो मुंह से निकलता है। तो डीएस ग्रुप ने इन दोनों कॉम्बिनेशन को जोड़ा और एक नया प्रोडक्ट डेवलप किया, और वो प्रोडक्ट है पल्स। और पल्स जैसे ही मार्केट में आया तो वो पूरी दुनिया में छा गया। एक हज़ार करोड़ का टर्नओवर केवल पल्स नहीं किया, एक रुपए की कैंडी एक हज़ार करोड़ का टर्नओवर। इसका मतलब यदि आप मार्केट में पहले से सफल हैं तब भी आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट लगातार करनी चाहिए, क्योंकि कोई भी एक नया प्रोडक्ट आपकी कंपनी को और कई गुना आगे ले जा सकता है। फ्रेंड्स, बिजनेस में मार्केटिंग जितना सपोर्ट करती है किसी भी प्रोडक्ट की सेल को बढ़ाने के लिए और कंपनी को नए आयाम तक ले जाने के लिए, उतना ही खतरनाक रोल भी प्ले कर सकती है यदि वहां पर थोड़ी सी मिस्टेक हो जाए। 2008 में रतन टाटा ने लोगों के कार के सपने को साकार करने के लिए एक लाख रुपए के बजट की एक कार बनाई, लेकिन केवल एक मार्केटिंग स्टेटमेंट ने उसका पूरा का पूरा भविष्य बिगाड़ कर रख दिया। रतन टाटा ने कहा यह कार गरीबों की कार है, ये एक लखटकिया कार है, हर व्यक्ति जो कार रखना चाहता है लेकिन अफोर्ड नहीं कर सकता, उसका ये कार सपना साकार कर देगी। यही स्टेटमेंट उसके लिए सबसे बड़ी चुनौती बन गई, क्योंकि हर व्यक्ति ये जानता था कि लखटकिया कार गरीबों की कार है। इसीलिए लोगों ने उसको पसंद करने के बावजूद भी केवल इस वजह से नहीं खरीदा कि कहीं ऐसा ना हो कि ऐसा लगे कि ये गरीबों की कार एक गरीब व्यक्ति लेकर जा रहा है। मेरे हिसाब से इसकी स्टेटमेंट होनी चाहिए थी कि कम बजट में बेहतरीन car, easy to drive, easy to park, और साथ में best affordability and better than two wheeler. इसीलिए ध्यान रखिए कहीं ऐसा ना हो कि आपकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजी की वजह से लोगों के इमोशन हर्ट हो जाएं और वो आपके प्रोडक्ट को रिजेक्ट कर दें और आप मार्केट में फेल हो जाएं। फ्रेंड्स, मेरी एक बात और ध्यान रखिएगा, do not compromise with quality. अगर आपकी क्वालिटी बेस्ट है तो आपका प्रोडक्ट मार्केट में मोनोपोली बना के रखेगा और आपका मार्केट पेनिट्रेशन लगातार बढ़ता जाएगा। पार्ले जी ने इंडियन मार्केट में ऐसा ही किया। पार्ले जी मतलब एक ऐसा बिस्किट जिसको बच्चे से लेकर बड़े तक हर एक व्यक्ति पसंद करता है। बहुत सारे बिस्किट मार्केट में आए, जैसे गुड डे, फ्रूट्स, नट्स लेकर मार्केट में आया, लेकिन उसके बाद भी पार्ले जी के मार्केट शेयर को बीट नहीं कर सका। और आप देखिए आज तक भी पार्ले जी ने अपनी पैकेजिंग की स्ट्रेटेजी में कोई बदलाव नहीं किया। सेम बच्चा जो पार्ले जी के बिस्किट के पैकेट पर था, आज भी वो एज it is है। मतलब जो लोग बड़े हो चुके हैं उस जनरेशन के माइंडसेट को भी वो टच करता है कि बचपन से मैं इस बिस्किट को खाता आ रहा हूँ। इसीलिए एक बहुत बड़ा मार्केट शेयर पार्ले जी ने कैप्चर किया हुआ है। इसका मतलब अगर कंज्यूमर आपके प्रोडक्ट को पसंद करता है तो कई बार बाकी सारी चीज़ें चेंज ना करने के बाद भी आप मार्केट में लंबे समय तक बने रहते हैं। ज़रूरत है केवल अपनी क्वालिटी को मेंटेन करने की। फ्रेंड्स, इन कंपनीज और प्रोडक्ट्स की सक्सेस से हम बहुत सारे पॉइंट्स को समझ सकते हैं जिससे हम अपने बिजनेस को तेज़ी से ग्रो कर सकते हैं।
जैसे अपनी कंपनी का ब्रांड एम्बेसडर ज़रूर बनाएं, क्योंकि कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर जो फेमस होते हैं उनको देखकर लोग उनकी तरह बनना चाहते हैं, दिखना चाहते हैं और जिन प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल ब्रांड एम्बेसडर करते हैं उसी तरह के प्रोडक्ट्स वो लोग भी इस्तेमाल करना चाहते हैं। नंबर टू, अगर आप एक नया बिजनेस का स्टार्टअप कर रहे हैं तो ये बात ध्यान रखिए, अपनी इन्वेस्टमेंट का 20% अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग में ज़रूर इन्वेस्ट करें, क्योंकि लोग बिजनेस का सेटअप तो बना लेते हैं लेकिन मार्केटिंग का बजट नहीं रखते हैं। अगर आप अपने बिजनेस में एक करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो उसमें से कम से कम 20 लाख रुपए आपकी मार्केटिंग पर खर्च होने चाहिए। And the next, that is always do research and development. अपनी कंपनी के प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को लेकर आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट करते रहें कि आने वाले भविष्य में हम क्या नई चीज़ इंट्रोड्यूस कर सकते हैं जिससे हमें बहुत बेहतर रिजल्ट मिल सकता है और अपनी कंपनी को नेक्स्ट लेवल पर ले जा सकते हैं। अगर आप अपने प्रोडक्ट को लेकर केवल इस बात को लेकर चिंतित हैं कि मैं मार्केट में एंटर करूंगा तो जगह कैसे बनाऊंगा, तो ध्यान रखिए मार्केट में पेनिट्रेशन करने के लिए हमेशा बहुत बड़ा स्कोप होता है। आपको ज़रूरत है केवल अपनी यूएसपी को पहचानने की और आप दूसरों से क्या अलग कर रहे हैं इस बात को जानने की। आप आसानी से मार्केट में एंटर कर सकते हैं और आज ही नहीं भविष्य में आने वाले ब्रांड भी मार्केट में एंटर करेंगे और अपनी एक जगह बना लेंगे। तो आप क्यों चिंतित हैं? Always try to understand need, taste, preference and priority of the consumer. कोई ना कोई ऐसा एक फार्मूला ज़रूर होगा जो कंज्यूमर को आपके प्रोडक्ट के प्रति लॉयल और फेवरेबल बनाएगा। और यदि आप एक नया बिजनेस शुरू कर रहे हैं और आपके मन में कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। इसके अलावा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।